तो Hellow Guys, मेरा नाम है सुलेमान और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो आज हम बात करने वाले हैं ब्लिंक ऐप के बारे में। तो ब्लिंक ऐप क्या है, जब हमने जिस तरीके से जो है मैं आप वीडियो दिखा देता हूँ, इस तरीके से जो है ऑटो जनरेशन कैप्शंस जो है आपने देखे होंगे, रील्स वगैरह में ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो कैप्शंस क्या होता है, कैप्शंस एक अलग जो जो है क्वालिटी दे देते हैं वीडियो में। तो जो है बहुत से लोग रील वगैरह जो देखते हैं, म्यूट करके देखते हैं, तो उसमें जो है ऑटो जनरेटेड कैप्शंस बहुत काम आते हैं। उसमें जो है कैप्शंस की वजह से जो है पूरा जो है ऑडियो नहीं होने की वजह से भी आपका वीडियो रिलेट होता है। तो इस तरीके से ऑटो जनरेटेड कैप्शंस को किस तरीके से जनरेट करते हैं, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना है क्योंकि इसमें एक कैच है, क्योंकि वो कैच बहुत बड़ा है। अगर आपने बराबर से नहीं देखा तो जो है आपका जो है प्रोसेसिंग के टाइम पे आप पूरा करने के बाद एक्सपोर्ट करेंगे तो वो एक्सपोर्ट नहीं होगा, पेड होएगा। जबकि ये फ्री सॉफ्टवेयर है, मैं आपको पूरी ट्रिक बताने वाला हूँ, फ्री है, लेकिन अगर आपने जो है ट्रिक नहीं देखी तो आपको इसके लिए पैसे भी देने पड़ सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखेंगे तो सब समझ में आ जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले ये जो है सिंपल है, आपको ब्लिंक ऐप जो है दोनों में अवेलेबल है, ऐप स्टोर में और प्ले स्टोर में। आईफोन वाले लोग के लिए कैप्शंस डॉट ए आई करके दूसरा भी एक ऐप अवेलेबल है जो सिर्फ आईफोन में अवेलेबल है, तो आप चाहे तो वो भी ट्राई कर सकते हैं। फ़िलहाल वो एंड्रॉयड में अवेलेबल नहीं है, तो उसकी जगह पे ब्लिंक ऐप आप जो है यूज़ कर सकते हैं। ब्लिंक ऐप थोड़ा बहुत जो है सिमिलर ही है, दोनों का काम auto generation, captions, audio editing वो सभी है। तो चलिए चलते हैं जो है ऐप के अंदर और जानते हैं किस तरीके से जनरेट किया जाता है कैप्शन। तो आपको जो है सिंपल है, पहले जो है हमें प्ले स्टोर पे जाना पड़ेगा। प्ले स्टोर में ये ऐप अवेलेबल है, ब्लिंक ऐप। प्ले स्टोर से आप, लेकिन मैं सिर्फ बता रहा हूँ, लेकिन वहाँ से आपको डाउनलोड नहीं करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड नहीं करना है। ये सेफ़ ऐप है, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि मतलब कोई मैं मॉड वगैरह ऐसा कुछ बता रहा हूँ। जो है अभी जो ब्लिंक ऐप में जो है अपडेट आया है, तो वो अपडेट क्या है, जैसे अब ये मैं ब्लिंक ऐप में चले गया, तो ये है ब्लिंक ऐप, मैं आपको दिखाने के लिए इस पर आ गया हूँ कि ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। तो यही ऐप हमें डाउनलोड करना है, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं जो अपडेट अवेलेबल है। क्यों आपको ये ऐप नहीं यहाँ से नहीं डाउनलोड करना है, इसकी वजह है क्योंकि अगर आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो अपडेट होने के बाद अभी जो लेटेस्ट ब्लिंक ऐप का अपडेट आया है उसमें जो है एक्सपोर्ट करना है अगर आपको कोई भी वीडियो auto caption जनरेट है तो उसके लिए आपको पैसा देना पड़ता है, मतलब पेड सब्सक्रिप्शन आपको लेना पड़ेगा। तो इसके लिए जो है पहले की इसके जो पहले वर्जन थे उसमें ये नहीं था, तो अभी इसलिए आप यहाँ से मत डाउनलोड करें। मैं जो है नीचे एक लिंक दे दूँगा आपको, सिर्फ वहाँ से जाना है और डाउनलोड करना है। ये बहुत सेफ लिंक है, कोई ऐसी फालतू फालतू लिंक नहीं है। इसकी जो है प्रीवियस वर्जन ही है, इसलिए मैं जो है यहाँ से डाउनलोड नहीं होएगा तो उसकी लिंक मैं आपको दे रहा हूँ। जैसे आपको वहाँ से डाउनलोड करना है डाउनलोड करने के बाद पूरा प्रोसेस जैसा मैं कर रहा हूँ आपको वैसे ही करना है। वहाँ से आप जाएंगे जाएंगे पहले एक लिंक आएगी, उसमें जो आपको डाउनलोड बटन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। पहला स्टेप तो ये है, आपको लिंक है वहाँ से डाउनलोड कर लेना है, एंड्रॉयड हो या ऐप स्टोर प्ले स्टोर वाले हो। तो वह जो मैंने लिंक दी है आपको उससे जो है डाउनलोड कर लेना है ऐप। ऐप डाउनलोड करने के बाद जैसा मैं स्टेप बता रहा हूँ उसे जो है पूरा फॉलो करना है। तो आप जो ऐप डाउनलोड कर लेंगे उसे ओपन करेंगे तो आपको इस तरीके से कुछ इंटरफेस देखने मिलेगा, न्यू अपडेट अवेलेबल। तो आपको जो है अपडेट नाउ पे जो है क्लिक हरगिज़ नहीं करना है, यही मेन कैच है वीडियो का। अगर आपने इस पर क्लिक कर दिया तो एक्सपोर्ट जो है आपको नहीं होगा, आपको पैसे देने पड़ सकते हैं। तो जो है न्यू अपडेट अवेलेबल है, इसे जो हम इग्नोर करेंगे और जो है स्किप कर देंगे, ऐसे कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जो है ऐसे बैक हो जाएंगे और जो है हम जो है इस तरीके से इंटरफेस हमें देखने मिल जाएगा। प्रोजेक्ट्स हो गए, सेटिंग्स आ गए, यहाँ पे आपको हेल्प सेंटर हो गया, सेंड फीडबैक हो गया और जो है यहाँ पे my account ये सब वगैरह आपको देखने मिल जाता है। तो हम जो है अभी एक वीडियो इंपोर्ट करते हैं जिसे हमें जो है ऑटो जनरेशन करना है। तो मैं यहाँ पे प्लस पे करता हूँ। यहाँ पे आपको टेलीप्रॉम्प्टर, स्क्रिप्ट, एआई और auto captions के तीन फीचर देखने मिलते हैं। तो हम चलते हैं auto captions की तरफ, अलाउ कर देंगे मीडिया और जो वीडियो आपको जो है करना है कैप्शंस में वो हम जो है इस पर क्लिक करके जो है अपलोड कर देंगे। सेलेक्ट करता हूँ मैं। अब आपके प्रोसेसिंग स्पीड और जो है मोबाइल के इसके हिसाब से आपको जो है ये टाइम लेगा। इंपोर्ट होने के बाद आप जो है यहाँ पे लैंग्वेज नीचे जो सेलेक्ट करना है, जिसमें लैंग्वेज में आपको जो है आपके कैप्शंस दिखने चाहिए वो हम जो है सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं जो है इंग्लिश इंडिया वाली जो है ये वाली वो मैं सेलेक्ट कर दूंगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी लैंग्वेज यहाँ पे इतनी सारी अवेलेबल हैं। तो आपके हिसाब से आप जो है लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। मैं इंग्लिश इंडिया करते के जो है जनरेट कैप्शंस पे क्लिक करता हूँ। अब जो है प्रोसेसिंग लेगा ये थोड़ी बहुत आपकी ऑडियो क्वालिटी के हिसाब से कितनी क्लियर है और आपके प्रोसेसिंग स्पीड के हिसाब से, मोबाइल के हिसाब से जो ये प्रोसेसिंग टाइम लेगा। तो अभी जो है बारह तेरह परसेंट चल रहा है, हम मिलते हैं सौ परसेंट होने के बाद। तो गाइस देख सकते हैं आप नाइन्टी टू परसेंट हो गया है, नाइन्टी थ्री परसेंट हो गया है, अब थोड़ा ही बचा है, बस थोड़ी देर और वेट कर दो। Ninety five percent, ninety six, ninety seven, ninety eight, ninety nine, hundred. तो ये जो है जनरेट हो गया है कैप्शंस। तो ये जो है मेरा वीडियो है, यहाँ नीचे आप देख सकते हैं सिक्स पॉइंट एट टू ये जो है टाइम लाइन है आपकी, जो भी मैं बोला हूँ इसमें जो है उस तरीके से यहाँ पे जो है कैप्शंस आ रहे हैं। तो हम जो है पहले इसमें किस तरीके से क्या-क्या कर सकते हैं वो देख लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो है आपका वीडियो का टाइम है, यहाँ पे प्ले पाउस आप कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे जो है आप जो भी बोले हैं इसमें तो आपका जो भी है यहाँ पे यहाँ पे देखने मिल जाता है। आप नीचे आ जाएंगे तो ए आई एडिट है, अगर आपको ए आई की मदद से पूरा एडिट करना है तो आप वो कर सकते हैं, मैं उस पर नहीं ट्राई करता हूँ। बाजू में आ जाएंगे तो आपको स्टाइल देखने मिल जाते हैं, आपकी कैप्शंस के स्टाइल यहाँ पे टेम्पलेट्स है, यहाँ पे ये वाला है, इंस्टाग्राम ये वाला है, ये भी आपने बहुत बार देखे होंगे जैसे ये इस तरीके से ये वाला स्टाइल देखने मिल जाता है। फिर ये वाला ये वाला ये वाला भी आपने बहुत बार जो है रील वगैरह में देखे होंगे इस तरीके से। तो बहुत सारे टेम्पलेट्स हमें जो इसमें देखने मिलते हैं। ये वाला भी बहुत चलता है, जैसे ये वाला। तो इस तरीके से आप बहुत सारे अलग अलग टेम्पलेट हो गए जो है इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर राइट में आप देखेंगे तो यहाँ पे आप फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपके मनपसंद फ़ॉन्ट्स है, और आप उसको सेलेक्ट करके चाहे तो कस्टमाइज़ अपने अलग फ़ॉन्ट भी इसमें डाल सकते हो। फिर स्टाइल में ऑप्शन में आपको टेक्स्ट कलर जो है मिल जाता है, फ़ॉन्ट साइज़, पंक्चुएशन में पाउज़ वगैरह कहाँ होना चाहिए, पर वर्ड पे पाउज़ होना चाहिए कि एक सेंटेंस में पाउज़ होना चाहिए। फिर जो है मैक्स कैप्शन लाइंस थ्री फोर वो सिलेक्ट कर सकते हो। कैपिटलाइजेशन का मोड है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो, अलाइनमेंट सेलेक्ट कर सकते हो। तो और ये सब स्ट्रोक हो गया, बैकग्राउंड वगैरह हो गए, शेडो हो गया, आप यहाँ से जो है स्टाइल में सेलेक्ट कर सकते हो। तो पूरा टेक्स्ट को किस तरीके से ब्यूटीफाई किया जा सकता है इसमें। फिर इसके बाद आता है एनिमेशन का ऑप्शन। एनिमेशन के ऑप्शन में आपको ट्रांजिशन टाइप देखने मिलते हैं, फेड वाला, या आप पॉप कर सकते हो आप, फिर आप जूम इन कर सकते हो, जैसे इस तरीके से जूम इन होता है। आप जो भी इसमें जो है आप जो भी चाहे ट्रांजिशन इसमें रख सकते हो। मैं फ़िलहाल अभी इसे फेड रखता हूँ। फिर रीजन आप फुल स्क्रीन, लाइन या वर्ड आप वो भी कर सकते हो। आप जब करोगे तो इसमें डिटेल में समझ में आएगा किस तरीके से काम करता है। फिर एक्टिव वर्ड वगैरह के हाईलाइट किस तरीके से करना है तो वो भी आप इसमें कर सकते हो। तो हाईलाइट के अलग सेक्शन दे दिया है। आप जो भी वर्ड को फॉर एग्जांपल मैं कैप्शंस को ये जो है हाईलाइट कर दिया, पहले ये कैप्शंस नहीं था, अब मैं कैप्शन पे क्लिक कर दूंगा तो ये जो है कैप्शंस को हाईलाइट कर देगा। फॉर एग्जांपल मैं तो जो भी आप क्लिक करेंगे उससे जो है यहाँ पे वो हाईलाइट हो जाएगा। तो ये हाईलाइट का सेक्शन है। तो ये हो गया स्टाइल में। स्टाइल में आप इस तरीके से जो है एडिट वगैरह आप इसमें कर सकते हो। फिर आता है एडिट टेक्स्ट। तो एडिट टेक्स्ट भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप यहाँ पे टाइम स्टैम्प देख सकते हो और यहाँ पे क्या मैंने बोला हूँ उसमें ये देख सकते हो। तो अगर फॉर एग्जांपल ये आई है तो थोड़ा बहुत तो आगे पीछे हो गए, तो जो भी आगे पीछे हो रहा है मतलब गलती हो रही है, आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे आ, बराबर से जो है मैंने इसे Hellow Guys बोला तो टू गाइज बोला, तो मैं Hellow Guys इसमें करके जो है चेंज कर सकता हूँ। तो ये जो है यहाँ पे चेंज हो जाएगा, Hellow Guys यहाँ पे चेंज हो जाएगा। फॉर एग्जांपल ऐसे ही आप जो है यहाँ पे ऐसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको प्ले का भी ऑप्शन है यहाँ पे। तो जो भी उतने टाइम से मैं फॉर एग्जांपल जो भी बोला हूँ तो यहाँ पे वो प्ले हो जाएगा। तो आप वो सुन के जो है इसमें एडिट कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो ये जो हो गया एडिट का ऑप्शन। फिर इसमें एनहांस का भी ऑप्शन आता है, स्पीच जो है आपकी एनहांस हो जाएगी। फिर डी नॉइजिंग के भी ऑप्शन है, फ्लिप का भी ऑप्शन है। तो इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने मिलते हैं। तो आप जो है वीडियो जब इंपोर्ट करोगे या इसमें करोगे तो सब आपको सब समझ में आ जाएगा। तो अब जो, जो अपना एडिट होने के बाद अब फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ नहीं रखना है, यहाँ रखना है, ये यहाँ रखना है, और रील वगैरह तो आप इसे जो है छोटा फ़ॉन्ट साइज़ करके एडजस्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ रखा, अब यहाँ रखने के बाद अब मुझे जो है एक्सपोर्ट करना है। अगर आप जो है मेरे तरीके से नहीं करोगे तो यहाँ पे एक्सपोर्ट पे आपको प्रीमियम का ऑप्शन आएगा और आपको जो है वहाँ पे पैसे देने पड़ सकते हैं एक्सपोर्ट करने के लिए। अब फ़िलहाल मेरे ये इसमें नहीं आएगा तो मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट करूँगा तो डायरेक्टली आप देख सकते हैं ये एक्सपोर्ट हो रहा है। Two three percent hundred percent रहेगा, आपका पूरा वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा और जो है auto caption आपके जैसे आपने रखे हैं वो आपको देखने मिल जाएंगे। तो कैसी लगी है ट्रिक गाइस? बहुत ही सिंपल ट्रिक है, आपको सिर्फ जो है ब्लिंक ऐप में लिंक से डाउनलोड करना है बस, और कुछ वो नहीं है। और वो लिंक भी मैंने कोई एफिलिएट वगैरह या मॉडेड वगैरह नहीं है, सिंपल लिंक है जो कि पिछले अपडेट्स में नहीं था, तो अभी के अपडेट्स में है, तो पुराना अपडेट वाली लिंक है वो जैसे आपको डाउनलोड करना है और मेरे स्टेप से आपको जो है फॉलो करना है। तो आप जो है सिंपली इस तरीके से जो है auto captions generate कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो इस तरीके से आप भी जो है डाउनलोड करिए और जनरेट करें ऑडियो कैप्शंस और वीडियो की क्वालिटी को इम्प्रूव किए अपने। तो यही बताना था। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नए वीडियो में नए topic. Take care, bye bye.